देखिएगा, राजस्थान में सबसे दो बड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में चर्चा कर रहा हूं मैं। राजस्थान में सबसे, एक तो बनता है कि राजस्थान में सबसे और एक और इंपॉर्टेंट बिंदु है कौन सा, देखिएगा इसके बारे में। एक तो फैक्ट है कि राजस्थान में सबसे धीमी गति से, राजस्थान में सबसे धीमी गति से किया जाने वाला नृत्य, किया जाने वाला नृत्य। एक तो फैक्ट यह है कि राजस्थान में सबसे धीमी गति से किया जाने वाला नृत्य, और एक फैक्ट है राजस्थान में सबसे तेज गति से किया जाने वाला नृत्य, सबसे तेज गति से किया जाने वाला नृत्य। दोनों ही फैक्ट बड़े इंपॉर्टेंट हैं, बड़े ही खास, बड़े ही इंपॉर्टेंट है दोनों दोनों फैक्ट आपके साथ। देखिए, एक तो है आपके सामने क्या कि राजस्थान में सबसे धीमी गति से किया जाने वाला नृत्य, और एक है आपके सामने राजस्थान में सबसे तेज गति से किया जाने वाला नृत्य। कौन कौन से हैं, डायरेक्ट वन लाइनर क्वेश्चन बन सकता है। देखिएगा, राजस्थान में सबसे धीमी गति से किया जाने वाला जो नृत्य है वो तो है आपके सामने, याद रखिएगा, वालर नृत्य। सबसे धीमी गति से किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? वालर नृत्य। जबकि सबसे तेज गति से किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? याद रखिएगा, कच्छी घोड़ी नृत्य। कच्छी घोड़ी नृत्य। ये जो वालर नृत्य है, इस नृत्य के बारे में कुछ और भी बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं, वो भी याद रखिएगा। क्या? एक तो याद रखिएगा कि ये जो वालर नृत्य है इसे ग्रासिया जनजाति की घूमर कहा जाता है।
गरासिया जनजाति का घूमर कहा जाता है। किस नृत्य को? याद रखिएगा वालर नृत्य। मतलब एक बात पता चल गई कि वालर नृत्य का जो संबंध है वो किस जनजाति से है, तो याद रखिएगा गरासिया जनजाति से। गरासिया जनजाति का क्या कहलाता है? घूमर। ये जो वालर नृत्य है याद रखिएगा महिला व पुरुष दोनों करते हैं मिलकर, महिला व पुरुष दोनों। तीसरी बात याद रखिएगा इंपॉर्टेंट, वालर नृत्य करते समय किसी भी वाद्य यंत्र का उपयोग नहीं किया जाता है, यानी कि बिना वाद्य यंत्र के, बिना वाद्य यंत्र के किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? याद रखिएगा वालर नृत्य। इसके अंदर आपको याद रखना है कि पुरुषों द्वारा, पुरुषों द्वारा हाथों में छाता, रुमाल, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट बात है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा याद रखिएगा। पुरुषों द्वारा हाथों में छाता, रुमाल या फिर तलवार लेकर नृत्य किया जाता है। तो इस नृत्य से संबंधित कितनी इंपॉर्टेंट बातें हुई आपके सामने, तो देखिएगा इससे रिलेटेड आपके एग्जाम के लिए एक तो धीमी गति से किया जाने वाला नृत्य कौन सा है, याद रखिएगा वालर नृत्य। वालर नृत्य को क्या बोलते हैं, याद रखिएगा गरासिया जनजाति का घूमर। ये महिला और पुरुष दोनों मिलकर करते हैं, याद रखिएगा बिना वाद्य यंत्र के किया जाने वाला नृत्य है। और याद रखिएगा पुरुषों द्वारा हाथों में छाता, रुमाल या फिर तलवार लेकर नृत्य किया जाता है, वो कौन सा है, वालर नृत्य। इधर हम बात करते हैं कच्छी घोड़ी नृत्य। तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो कच्छी घोड़ी नृत्य है, याद रखिएगा ये एक प्रकार का व्यवसायिक नृत्य है। सबसे इंपॉर्टेंट कच्छी घोड़ी नृत्य एक प्रकार का क्या है, याद रखिएगा व्यवसायिक नृत्य है। कौन से क्षेत्र विशेष में होता है ये, तो याद रखिएगा शेखावटी में। कौन से क्षेत्र में होता है, याद रखिएगा शेखावटी क्षेत्र में। आप कहेंगे सर कच्छी घोड़ी नृत्य कैसे होता है, तो साथ ही कच्छी घोड़ी नृत्य कैसे करते हैं, तो याद रखिएगा कमर में लकड़ी की घोड़ी बांधकर उछल उछल कर जो नृत्य किया जाता है वो कहलाता है आपके कच्छी घोड़ी नृत्य। और याद रखिएगा कच्छी घोड़ी जो नृत्य है वो एक प्रकार का पुरुष प्रधान नृत्य है, याद रखिए।
कैसा है ये? पुरुष प्रधान नृत्य, केवल पुरुषों द्वारा ही किया जाता है, पुरुष प्रधान नृत्य। कैसे करते हैं? तो याद रखिएगा, कमर में, कमर में लकड़ी की घोड़ी बांधकर, कमर में लकड़ी की घोड़ी बांधकर जो नृत्य किया जाता है वो कहलाता है कच्छी घोड़ी नृत्य। याद रखिएगा, इस कच्छी घोड़ी नृत्य के तहत कौन सा वाद्य यंत्र यूज लिया जाता है? तो याद रखिएगा झांझ। कमेंट करके बताइए झांझ किस प्रकार का वाद्य यंत्र है, क्योंकि ये क्वेश्चन पिछली बार एसआई और आरएस एग्जाम के अंदर पूछा गया। कच्छी घोड़ी नृत्य। अच्छा, इसके अलावा याद रखिएगा ये राजस्थान का एकमात्र ऐसा नृत्य है जो पैटर्न कला पर आधारित है। किस पर आधारित है? पैटर्न कला पर आधारित। पैटर्न कला का मतलब ये होता है कि चार पांच लोग कमर में लकड़ी की घोड़ी बांधते हैं, तो कभी वो गोल घेरा बनाकर नृत्य करते हैं, तो कभी वो पिरामिड बनाकर नृत्य करते हैं। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि पैटर्न कला पर आधारित नृत्य कौन सा है, याद रखिएगा कच्छी घोड़ी नृत्य। इसके अलावा इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखनी है कि कच्छी घोड़ी नृत्य करते समय किस प्रकार के गीत गाते हैं, तो याद रखिएगा लश्कारिया, बींद, इस प्रकार के क्या गाए जाते हैं, याद रखिएगा गीत। तो इंपॉर्टेंट बिंदु यहां से आपके एग्जाम के लिए सबसे ज्यादा और सबसे खास याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, देखिएगा तो ये रहा आपके सामने कौन सा कच्छी घोड़ी नृत्य और ये रहा आपके सामने वालर नृत्य। दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। एसआई और आरएस के एग्जामों में यहां से क्वेश्चन आता है, मतलब जो नृत्य है यहां से क्वेश्चन आता है। पिछली बार यहां से आया था कि कच्छी घोड़ी नृत्य में निम्न में से किस प्रकार के वाद्य यंत्र का यूज लिया जाता है। तो देख लीजिए, राजस्थान में सबसे धीमी गति से किया जाने वाला नृत्य कौन सा है, याद रखिएगा वालर नृत्य। जबकि सबसे तेज गति से किया जाने वाला नृत्य कौन सा है, याद रखिएगा कच्छी घोड़ी नृत्य। ये जो वालर नृत्य है याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, किस जनजाति से संबंधित है, ग्रासिया जनजाति से। जबकि कच्छी घोड़ी नृत्य याद रखिएगा एक व्यवसायिक नृत्य है और ये शेखावटी क्षेत्र से संबंधित है। याद रखिएगा ये महिला और पुरुष दोनों मिलकर करते हैं, जबकि ये केवल पुरुष प्रधान नृत्य है। याद रखिएगा इसमें किसी प्रकार का वाद्य यंत्र नहीं होता है, जबकि इसमें झांझ नामक वाद्य यंत्र होता है। इसके अंदर पुरुषों द्वारा हाथों में छाता, रुमाल और तलवार लेकर नृत्य किया जाता है, जबकि इधर कच्छी घोड़ी में पुरुषों द्वारा कमर में लकड़ी की घोड़ी बांधकर नृत्य किया जाता है, याद रखिएगा। और इसके अलावा ये पैटर्न कला पर आधारित नृत्य है, ये भी विशेष है। तो दोनों, सबसे धीमी गति से कौन सा किया जाता है और सबसे तेज गति से कौन सा किया जाता है, ये दोनों ही क्लियर। स्टार लगा लीजिए एग्जाम के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। या तो आपको पूछ लेगा कि बिना वाद्य यंत्र के किया जाने वाला नृत्य कौन सा है, या फिर इधर से पूछ लेगा कि कच्छी घोड़ी जो नृत्य है निम्न में से एक प्रकार का पुरुष प्रधान नृत्य है, या फिर क्वेश्चन पूछने का तरीका कच्छी घोड़ी नृत्य के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। चार बातें दे देगा, पूछ लेगा कि कच्छी घोड़ी नृत्य एक प्रकार का व्यवसायिक नृत्य है, कच्छी घोड़ी नृत्य पुरुष व महिला दोनों मिलकर करते हैं, कच्छी घोड़ी नृत्य में झांझ नामक वाद्य यंत्र का उपयोग करते हैं, और कच्छी घोड़ी नृत्य एक प्रकार का पैटर्न कला पर आधारित नृत्य है। तो इसके अंदर कौन सा असंगत था कि कच्छी घोड़ी नृत्य केवल पुरुषों द्वारा किया जाता है, ना कि पुरुष व महिला दोनों द्वारा। ठीक है, तो ये दोनों ही आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट। अब आप कमेंट करके बता देना कि ये सारी की सारी जानकारी कैसी लगी आपको। ठीक है, हम्म, चलिए ठीक है।